जोधपुर में आयोजित हुए सामाजिक न्याय सम्मेलन में शिरकत करने पहुंचे भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आजाद उर्फ रावण इस वक्त हमारे साथ एक्सक्लूसिव बातचीत करने के लिए मौजूद है। चंद्रशेखर जी, राजस्थान में इस साल चुनाव है और आज आप मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के गृहनगर में सामाजिक न्याय रैली कर रहे हैं, किस तरीके का मैसेज?
देखिए, हमारे सामाजिक न्याय सम्मेलन चल रहे हैं, ये चौथा सामाजिक न्याय सम्मेलन है और अंतिम सामाजिक न्याय सम्मेलन जयपुर में होगा। जो यहाँ हमने लंबे समय से काम किया है और जो विश्वास हमने अपने काम इस विचारधारा संघर्ष की वजह से अर्जित किया है, जो हमारे कार्यकर्ताओं ने मेहनत की है, 20 अगस्त 2023 को जयपुर में हमने अपना अंतिम अधिवेशन बुलाया है, सामाजिक न्याय सम्मेलन। और उस दिन हम यहाँ जो 2023 के चुनाव में, क्योंकि आज़ाद समाज पार्टी बड़ी मजबूती से चुनाव लड़ेगी, तो अपनी बहुत सारी योजनाएं और बहुत किस तरह से हम लोग चुनाव लड़ेंगे उसको डिक्लेयर करेंगे। ये आपने बताया कि ये मुख्यमंत्री जी का गृह संभाग है, लेकिन सबसे ज़्यादा अन्याय दलितों के साथ, आदिवासियों के साथ इसी क्षेत्र में हुआ, चाहे वो जितेंद्र मेघवाल का मामला हो, इंद्र मेघवाल का मामला हो, कार्तिक भील का मामला हो। और ये वो धरती है जोधपुर, जहाँ राजा राम मेघवाल जी जो हैं, ये जो किला बना हुआ है, ये उनके उनकी और उनके परिवार को जो है चिनवा के बना है। तो लंबे समय से, आज़ादी से पहले भी और आज़ादी के बाद अब भी किसी की सरकार ने जितना अन्याय दलित और आदिवासियों ने यहाँ सहा है और व्यवस्था के नाम पे जो शोषण उनका हुआ है, लंबे समय से वो उससे ऊब चुके हैं और अब वो उससे निजात चाहते हैं। और मेरा मानना है कि जो विश्वास आज भी उन्होंने दिखाया और लंबे समय से हर आंदोलन मेरे साथ खड़े होकर दिखाते हैं, 2023 के विधानसभा चुनाव में वो धरातल पे भी देखने को मिलेगा और आज़ाद समाज पार्टी एक मजबूत ताकत बनकर यहाँ उभरेगी।
आ, माना जाए कि राजस्थान में इस साल चुनाव है, विधानसभा चुनाव, आज़ाद पार्टी 200 सीटों पर चुनाव लड़े।
ये पार्टी का फैसला है, हम सभी विधानसभाओं पर तैयारी कर रहे हैं और जो ईमानदार समर्पित नौजवान हमारे हैं, जो धूप बारिश आंधी तूफान में भी समाज के लिए संघर्ष करते हैं, ऐसे काम करने वाले लोगों को जहां दूसरी पार्टियां पैसे वाले लोगों को मौका देगी, हम ऐसे काम करने वाले लोगों को मौका देंगे। उसके साथ साथ पार्टी ने यह भी तय किया है, जिसके मैं घोषणा भी आपके सामने कर रहा हूँ, कि जिन लोगों के साथ जातिगत शोषण हुआ है, एट्रोसिटी हुई है, ऐसे परिवारों को भी राजनीतिक रूप से ताकतवर बनाने के लिए, क्योंकि सरकार ने तो उनका संरक्षण नहीं किया, सरकार तो अपराधियों के साथ खड़ी रही, कार्तिक भील का परिवार अब तक सड़कों पर बैठा हुआ है, तो ऐसे परिवारों को भी हम लोग प्रेरित करेंगे कि बाबा साहब अम्बेडकर ने जो कहा है कि पॉलिटिक्स the master की, कि राजनीतिक सत्ता वो चाबी है जो आपकी सारी परेशानियों का हल कर सकती है। और वो नौजवान जो मेहनत कर रहे हैं और सरकार से उम्मीद करते हैं कि भर्ती आएगी, लेकिन भर्ती का पेपर लीक हो जाता है और फिर भर्ती में जो नियमावली उसका पालन नहीं होता, ऐसे नौजवान और उन परिवार को उनके साथ एट्रोसिटी, उनको भी पार्टी चुनाव में मौका देगी, उनको तैयार करेगी कि वो अपनी राजनीतिक ताकत बना के समाज के बीच में जाए और उससे जो अन्याय आपके साथ हुआ है उससे प्रेरणा लेके, उससे टूट के घर ना बैठे, उससे प्रेरणा लेके और किसी साथ अन्याय ना हो, इस बात को लेके समाज के बीच पहुंचे।
हाँ, चंद्रशेखर जी, आप पहले भी जोधपुर आए हैं, आपको काफ़ी प्रयास करने पड़े हैं जोधपुर आने के लिए, वापस भेजा गया। आज आप जोधपुर आए हैं, आपने भाषण में ये भी कहा था कि मुझे यहाँ आने के लिए कोशिश की गई कि ये जो सम्मेलन है इसको रद्द किया जाए या परमिशन नहीं दिया जाए, किस तरीके से ये सब हुआ?
देखिए, हमारा ये सम्मेलन तय था और हमने परमिशन भी ली, सब चीज़ें। उसके बाद अचानक से मुख्यमंत्री ने यहाँ कार्यक्रम दिया और कार्यक्रम भी क्या, बाबा साहब अम्बेडकर जी की मूर्ति का अनावरण। मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूँ, जिस व्यक्ति के शासन में दलितों को, पिछड़ों को, आदिवासियों को और अल्पसंख्यक समाज के या जो भी उपेक्षित समाज इनके लोगों के साथ इतना बड़ा अन्याय हो और वो मुख्यमंत्री एक शब्द ना बोला हो, जिसने न्याय के मामले में दुराहा किया हो, कन्हैया लाल जी को पचास लाख रुपए मुआवजा, दो सरकारी नौकरी और जितेंद्र मेघवाल के परिवार को एक लाइसेंस भी ना मिले, नौकरी तो बहुत दूर की बात है, मुआवजा तो बहुत दूर की बात है। इंद्र मेघवाल के परिवार के खिलाफ पंचायतें हों, उसके उसके घटना के बाद उसके चाचा को पीटा जाए और कार्तिक भील का परिवार सात महीने तक बैठा है, ये इन वर्गों की के वोट लूटने के लिए जो मूर्ति अनावरण हो रहा है, तो मैं तो ये मानता हूँ ऐसे मुख्यमंत्री को तो बाबा साहब अम्बेडकर की मूर्ति को छूने भी नहीं देना चाहिए समाज को। तो ये, ये जो सब है, मैं यहाँ लगातार आता रहा। मैंने आपसे बताया कि हमारी परमिशन थी, लेकिन हमारी परमिशन कैंसिल का दबाव डाला गया कि यहाँ मुख्यमंत्री का प्रोग्राम होगा। ये आज़ाद भारत का आज़ाद राजस्थान है, मगर जिस तरह गुलामी का प्रयास और लाचारी का प्रयास जो है यहाँ सभी के लिए किया गया। मेरे आज भी याद है जब मैं जितेंद्र मेघवाल के परिवार से मिलने आया तो मुझे एयरपोर्ट पर डिटेन कर लिया गया, हमारे सारे कार्यकर्ता को डिटेन कर लिया गया। जब मैं इंद्र मेघवाल के परिवार से मिलने के लिए आया, तीन तीन बार मैं यहाँ से वापस भेजा गया। एक दिन एयरपोर्ट से भेजा गया, दो बार यहाँ से पुलिस मुझे सीधी दिल्ली छोड़ के आई। अब आप ये समझिए कि अगर कोई व्यक्ति अन्याय होने के बाद अपने परिवार से भी ना मिल पाए तो ये सरकार, यहाँ की जो सरकार है, यहाँ के मुख्यमंत्री कौन सा लोकतंत्र मानते हैं? तो इसलिए जनता में आक्रोश है और ये जो अन्याय और जितना अपमान इन लोगों ने मेरा किया है उसका सबक जो है आने वाले दो हज़ार तेईस के विधानसभा चुनाव में जनता इनको सिखाएगी।
अच्छा, जिस तरीके से आपको क्या लगता है, आप पूरे भारत में घूमते हैं, राजस्थान में एट्रोसिटी के मामले ज़्यादा हैं या बनिस्बत की अन्य राज्यों के?
देखिए, यूपी के बाद राजस्थान दूसरे नंबर पे है। घटनाएं तो सभी जगह होती क्योंकि कोई भी सरकार इन वर्गों के प्रति अभी भी उस तरह से तैयार नहीं कि इनके साथ ये शोषण बंद हो जाए। लेकिन अगर घट अपराध होने के बाद न्याय ना हो और अपराधियों के संरक्षण हो, अपराधियों के संरक्षण में जैसे पंचायतें हों, उनको डराया धमकाया जाए, उनको बेइज्जत किया जाए, डर का माहौल बन जाए, तो फिर वो सरकारें और वो पुलिस कानून व्यवस्था वो सब बेकार है। यहाँ की सरकार में सबसे ज़्यादा बुरा ये हुआ कि जब भी अन्याय हुआ पूरी सरकार मुख्यमंत्री के इशारे पे वो अपराधियों के संरक्षण में खड़ी हुई थी। इसका उदाहरण है ओम प्रकाश रेगर का सुसाइड। उस बच्चे ने मरने से पहले जो सुसाइड नोट लिखा, जिनके नाम लिखे, आज तक भी उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई। ये बात स्पष्ट करती है कि मुख्यमंत्री के इशारे पे पुलिस अपने पदों का दुरुपयोग करते हुए सत्ता के, सत्ता से जुड़े हुए लोग हैं, अगर वो अपराध करते हैं उनका संरक्षण करती है। और ये किसी पार्टी के लिए, किसी संगठन के लिए, लोकतंत्र के लिए, संविधान में जो न्याय व्यवस्था है उसके लिए, सब के लिए ये हानिकारक है। इसलिए जनता ने बहुत कुछ सहा है और जनता में जो आक्रोश है वो वोट की चोट से इसका हिसाब जो है इस बार इस सरकार से लेगी।
आज़ाद पार्टी के जो लोग हैं, जो जुड़े हुए वर्कर्स हैं, जो जनता है, उन तक लोगों के लिए क्या मैसेज आपकी ओर से?
देखिए, मैंने इस बार उनसे यही कहा कि पिछले पाँच छः साल में जो आपने संघर्ष किया और जिस तरह से लगातार आपको अपमानित किया गया, जिस तरह से लगातार आपके साथ अन्याय हुआ, अब उस सड़कों से काम नहीं चलेगा, अब उनको सदन की तैयारी भी करनी चाहिए। जब वो ईमानदारी से काम कर रहे हैं, जब वो समाज के लिए इतने समर्पित हैं, ऐसे लोगों को अगर मौका मिलेगा तो मुझे लगता है कि समाज के साथ अगर अन्याय होगा या जो कुछ संविधान में उनको अधिकार मिले उनको आसानी से लागू कराया जा सकता है, उनकी हक की आवाज़ मजबूती से विधानसभा में उठाई जा सकती है और जो नए अवसर पैदा होने चाहिए, चाहे वो नौजवानों के लिए हों, किसानों के लिए हों, महिलाओं के लिए हों, उनकी सुरक्षा सशक्तिकरण के लिए हों, मजदूरों के लिए हों, तमाम वर्गों के लिए जो उनके बुनियादी सुविधाएं और अधिकार की जो लड़ाई है वो ये ईमानदार नौजवान, समर्पित नौजवान विधानसभा में मजबूती से इसकी आवाज़ को उठा पाएंगे। इसलिए मैंने उनसे कहा कि जब बाबा साहब आम्बेडकर जिस बात को कहते हैं कि राजनीति में हिस्सेदारी न लेने का सबसे बड़ा दंड ये है कि अयोग्य लोग आपके ऊपर शासन करते, करते हैं। आज आपके पास वोट का अधिकार बाबा साहब आम्बेडकर ने दिया, इस वोट का प्रयोग करके आप अपनी ताकत बनाओ और किसी के भरोसे मत रहो। अपने साथ जो बुनियादी समस्या आप जहाँ जिन क्षेत्रों से उठ के आए उनको दूर करो और समाज में एक अच्छा समाज बने, भाईचारा बने, उसके लिए प्रयास करो।
अच्छा, एक सवाल आपसे ये है कि जिस तरीके से आज जो ओलंपिक खिलाड़ी है वो आज हरिद्वार के अंदर मेडल बाहर हैं, उसको लेकर आप क्या सोचते हैं?
ये केंद्र की सरकार की हठधर्मिता है, जिद है। उनको आदत हो गई है देश के गौरव का को अपमानित करने की। एक तरफ नई संसद का उद्घाटन हो रहा था, वहीं दूसरी तरफ वो बच्चियां जिन्होंने देश का नाम गौरवान्वित किया, देश के लिए जो संघर्ष किया, क्योंकि खिलाड़ी एक दिन में तैयार नहीं होता है, उसको तमाम तरह की अपनी सुख सुविधाएं छोड़ के और संघर्ष करना पड़ता है। जब उन बेटियों ने नाम रोशन किया तब तो उनके सम्मान में बड़े-बड़े कसीदे पढ़े गए, और आज उन बेटियों को जिस तरह से दिल्ली में घसीटा गया, मारपीट की गई, उनके कपड़े तक फाड़ दिए गए, उनको उनकी चुपके से चोरी से वीडियो बनाई गई जैसा उन्होंने बताया, जिस तरह से उनको टॉर्चर किया गया, इससे पूरे देश का अपमान हुआ। आज तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी बहुत सारे खिलाड़ी उनके समर्थन में बोल रहे हैं। सरकार को ना अपनी छवि की है ना देश की छवि की है। सरकार अपराधियों को बचाने के लिए, जैसे यहाँ की सरकार बचा रही है वैसे वहाँ की सरकार भी अपने सहयोगियों को बचाने के लिए हर कीमत तक जाने को तैयार है। और जिस तरह से उस धरने को षड्यंत्र करके वो धरना ही वहाँ से उखाड़ दिया, ये तो लोकतंत्र में जो अभिव्यक्ति की आज़ादी और राइट टू प्रोटेस्ट है उसका भी आर्टिकल 19 का भी अपमान जो है केंद्र सरकार कर रही है। एक तरफ वो खिलाड़ियों का अपमान कर रही है, वहीं दूसरी तरफ वो उन्होंने वोट मांगे कि हमने दलित राष्ट्रपति बनाया, लेकिन जब उन्होंने संसद की नींव रखी तो उनको नहीं बुलाया। जब उन्होंने अभी संसद का उद्घाटन हुआ उन्होंने कहा हमने आदिवासी राष्ट्रपति बनाया, इसके नाम पे उन्होंने बहुत वोट मांगे, लेकिन अब उनको नहीं बुलाया। इसका, इससे स्पष्ट ये होता है कि इन वर्गों के वोटों को लूटने के लिए वो मोहरों के रूप में इन वर्गों के प्रतिनिधित्व को यूज करती हैं। ये बात की नहीं थी, ये बात थी सम्मान की कि आप अपने अगर कोई आप कार्यक्रम कर रहे हैं उसमें जो आपके साथी अगर आप उनको बुलाते हैं तो ये उनके साथियों का अधिकार का मामला नहीं है। जो उच्च पदों पर बैठे लोग हैं उनको आप बुलाते हैं, अधिकार का मामला, ये सम्मान का मामला है कि आप वास्तविकता में उनका कितना सम्मान करते हैं। तो आज भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार उनके, उनका जो करेक्टर है वो वही है चरित्र, कि वो दलित पिछड़ों आदिवासियों से वोट चाहती है और इन वर्गों के उच्च पद पर बैठे लोगों का सम्मान नहीं करती। वो पार्टी और वो सरकार इनको अधिकार कैसे देगी? इसलिए हमारे लोगों को इन सभी सरकारों से सतर्क रहने की ज़रूरत है और अपनी ताकत बनाने की ज़रूरत है, जैसे जब जिससे कि इनका भरोसा छोड़ के वो लोग आगे बढ़ें और अपने पैरों पर खड़े हों।
ये मेडल बाहर है, ये बिल्कुल सही है क्या?
मैं इससे दुखी हूँ। जिस मेडल के लिए, जिस मेडल ने मुझसे, मुझे भी गौरवान्वित किया, आपको भी गौरवान्वित किया, उस मेडल को इस तरह से बहते देख मैं दुखी हूँ। और मैं ये अपील करूँगा, अगर वो मेरी बात को उन तक पहुँच पाए, कि उनको मेडल नहीं बहाना चाहिए, उनको अपने साथ हुए अन्याय के खिलाफ लड़ना चाहिए। देश उनके साथ है, हम सब लोग उनके साथ हैं। समय समय पे तमाम तरह के जो है परीक्षाएं देनी पड़ी है, उनकी परीक्षा चल रही है। अगर वो इस परीक्षा को जीतेंगी, कल जब वो मेडल लेके आएंगी, मुझे भरोसा है, तो देश फिर से उनके, उनके उसी उनके संघर्ष पे जो है गौरवान्वित होगा। उन बच्चों का सम्मान की रक्षा सरकार को करनी चाहिए, देश के प्राइम मिनिस्टर को करनी चाहिए। बुरा यह है कि 2-3 किलोमीटर बैठे प्राइम मिनिस्टर को उनके दुख तकलीफ, उनके आंसू नहीं दिखाई दे रहे, हमें दिखाई दे रहे हैं, पूरे देश को दिखाई दे रहे हैं, बस प्रधानमंत्री तक नहीं जा रहे। ताकत उनके हाथ में है। आपने देखा आरोपी क्या कहता है कि अगर प्राइम मिनिस्टर कहेंगे तो मैं इस्तीफा दे दूंगा, बीजेपी के वरिष्ठ नेता कहेंगे मैं इस्तीफा दे दूंगा। तो जमीर तो सरकार के लोगों के नहीं है। और ऊपर से जैसे मैंने यहाँ कहा, यहाँ पंचायत है, वो भी एक पंचायत कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें स्पष्ट कर रहे हैं कि आज संविधान का राज लगभग ख़त्म हो गया है और जिसकी लाठी भैंस उसकी भैंस की तरह काम हो रहा है। इस तरह से देश का लोकतांत्रिक ढांचा बिल्कुल टूट जाएगा और देश का जो देश की जनता का न्याय के प्रति विश्वास है वो ख़त्म हो जाएगा। माननीय सुप्रीम कोर्ट इसमें जितना जल्दी संज्ञान ले और अपनी तरफ से कार्रवाई के आदेश दें, शायद कुछ हो जाए। सरकार तो अपनी जिद पे है कि वो अपने वोटों के नफ़ा नुकसान को देखते हुए अपने अपराधी साथी को गिरफ्तार नहीं कराएंगे।
हाँ, ये थे हमारे साथ एक्सक्लूसिव बातचीत करते हुए भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आज़ाद। इनका साफ तौर पर कहना है कि राजस्थान में इस साल चुनाव है। जिस तरीके से दलितों के साथ अत्याचार राजस्थान प्रदेश में दूसरे स्थान पर है, इन दलित, जो दलित व्यक्ति है, दलितों के साथ अत्याचार है, उनको आगे आना चाहिए, उनको एक राजनीति में आकर अपने हक की लड़ाई लड़नी चाहिए। लेकिन बड़ी बात यह कही है कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को भीमराव अंबेडकर बाबा जी की मूर्ति पर हाथ लगाने का भी अधिकार नहीं होना चाहिए।